दोस्तों नमस्कार, Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल पर मैं नारायण प्रसाद देवांगन आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज के इस विडियो क्लास में हम टोटल पाँच प्रश्न लेकर आए हैं। ये सभी प्रश्न जो है CGTET 2016 के प्रश्न पेपर से लिए गए हैं। आप में से कुछ साथियों का सुझाव हमारे पास आया, आपने कहा कि सर आप जो है एक एक प्रश्न का वीडियो बनाने की स्थान पर कम से कम पाँच प्रश्नों का वीडियो बनाइए, जिसे कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों का अभ्यास हो सके। अतः आपके बहुमूल्य सुझाव को मानते हुए हम जो है पांच प्रश्नों का एक वीडियो लेकर आए हैं। ये सभी प्रश्न जो है CGTET 2016 का है, जो कि इस साल आप CGTET की तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसी प्रकार आपके पास कोई और सुझाव हो तो ज़रूर हमें कमेंट के माध्यम से बताइएगा, निश्चित तौर पर उसे हम अमल करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए सबसे पहले इस प्रश्न को हल करते हैं, उसके बाद बाकी प्रश्नों को हल करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं प्रश्न में कहा गया है, यदि दो संख्याओं के lcm तथा HCF क्रमशः 30 तथा 3 हैं, तब इन संख्याओं के लिए निम्न में से कौन सा संभव नहीं है। एक संख्या 10 हो सकती है, एक संख्या 15 हो सकती है, एक संख्या 3 हो सकती है और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहां पर देख सकते हैं प्रश्न में कहा गया कि दो संख्या है, इसका जो lcm है वो है 30 है और HCF है वो है 3 है। तो आपको बता दें यहां पर जो भी संख्या होगा वो जो है उसके पहाड़ा में 30 आएगा ही आएगा, और HCF यहां पर 3 दिया गया है तो इसके पहाड़ा में ये दोनों संख्या आएगा। क्लियर है? मान लीजिए यहाँ पर कोई संख्या है जैसे 4 है और 6 है, तो 4 और 6 का जो lcm होता है वो होता है 12 और HCF होता है वो होता है 2। तो हमने जैसे कि अभी बताया कि यहाँ पर जो संख्या होता है उसके पहाड़ा में lcm आता है, अर्थात 4 के पहाड़ा में 12 आएगा, 6 के पहाड़ा में 12 आएगा, और उसी प्रकार HCF के पहाड़ा में ये दोनों संख्या आता है। क्लियर है? अब इसी तथ्य के अनुसार से इसको देखते हैं। मान लो एक संख्या अगर 10 है तो 10 के पहाड़ा में 30 आएगा, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन 3 के पहाड़ा में 10 आएगा क्या? नहीं आएगा। तो इस प्रकार से ये तो संभव नहीं है। आगे और देखते हैं, यहाँ पर अगर मान लीजिए एक संख्या को 15 मानेंगे तो 15 के पहाड़ा में 30 आएगा, ठीक है यहाँ तक, और जो HCF है तीन, उसके पहाड़ा में भी पंद्रह आएगा। तो इस प्रकार से यह बिल्कुल संभव है। अब यहाँ पर देख सकते हो तीन के पहाड़ा में तीस आएगा तो संभव है बिल्कुल, और तीन के पहाड़ा में तीन आएगा तो ये भी संभव है। तो हम देखते हैं कि तीन ऑप्शन में से ये जो है संभव नहीं है, ऑप्शन एक। जब उसके बाद देख सकते हैं चौथा ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं, तो ऐसा तो नहीं है, यहाँ पर तो हमको उत्तर मिल गया। इस प्रकार से इसका जो उत्तर है ऑप्शन ए आएगा। ठीक है, अब अगला प्रश्न हल करते हैं। यहाँ पर देख सकते कहा गया है यदि मूलधन आधा कर दिया जाता है, दर दोगुना कर दिया जाता है तथा समय अचल रखा जाता है, तब पुराने एसआई अर्थात साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट और नए एसआई का अनुपात है। तो इसमें कोई कठिन सवाल नहीं है। क्या कहा जा रहा है कि मूलधन, तो मान लीजिए अगर मूलधन को सौ रुपये मानते हैं, पहले मूलधन को सौ रुपये मानते हैं और दर को यदि हम दस प्रतिशत मानते हैं तो एक साल का ब्याज क्या हो जाएगा? अगर समय एक साल मानेंगे, ठीक है, समय एक साल, तो साधारण ब्याज क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? दस, सौ का दस परसेंट अर्थात दस, दस एकम दस, दस रुपया जो है साधारण ब्याज होगा। ठीक है, आप जो है सूत्र के अनुसार से बना सकते हो, लेकिन हमारे वीडियो में हम सूत्र का प्रयोग बहुत कम करते हैं साधारण ब्याज के लिए। अब इसमें कहा गया है कि यदि मूलधन को आधा कर दिया, तो मान लीजिए इसको हम आधा कर दिया अर्थात पचास कर दिया, दर को दोगुना कर दिया अर्थात जो दस परसेंट है उसको हमने कर दिया बीस परसेंट, समय को अचल रखे अर्थात इसको हम बदले नहीं, जो है वही रखें, मान लीजिए हमको एक वर्ष ही रखना है। अब इसका ब्याज कितना होगा? पचास का बीस परसेंट कितना होता है? दस होता है, है ना भाई? कैसे निकालते हैं? पचास गुणा बीस बटा सौ, इस प्रकार से निकालोगे आप, है ना भाई, इस प्रकार से आप निकाल दोगे तो पाँच दूनी दस हुआ। तो यहाँ पर देख सकते हो ब्याज यहाँ भी दस आ गया। इस स्थिति में ब्याज दस रुपया था, यहाँ पर भी दस रुपये है। अब इसका अगर अनुपात निकालते हैं दस अनुपात दस, तो क्या मिलता है? दस एकम दस, दस एकम दस, तो एक अनुपात एक मिलता है। आप देख सकते हो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। ठीक है, अगला हल करते हैं प्रश्न क्रमांक एक सौ सत्रह। एक घन फुट मिट्टी का माप 50 केजी है, 50 किलोग्राम है। यदि 5 फीट लंबा, 4 फीट चौड़ा तथा 3 फीट गहरे बगीचा को भरना है तब कितनी मिट्टी की आवश्यकता होगी? तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है कि जो बगीचा है वो इस प्रकार से है, बगीचा जो है इस प्रकार से है, ये 5 फीट लंबा है, उसके बाद इसकी जो चौड़ाई है वो 4 फीट है और गहराई जो है क्या बोला जा रहा है, तीन फीट है। ये जो है बगीचा में बना हुआ गड्ढा है, इसको भरने के लिए मिट्टी चाहिए, तो इसमें जो मिट्टी चाहिए वो इसके आयतन के बराबर होगा। तो आयतन कितना है इसका, पाँच फीट लंबा, चार फीट चौड़ा और तीन फीट गहरा। इस प्रकार से पाँच चौक बीस, बीस तिया साठ, साठ घन फीट है। साठ घन फुट बोल सकते हैं, घन फीट बोल सकते हैं, ठीक है। अब इसमें कहा जा रहा है कि एक घन फुट जो है उस मिट्टी का माप पचास किलोग्राम है, तो साठ का कितना हो जाएगा, साठ गुणा पचास बराबर छः पंचे तीस, उसके बाद दो बार शून्य, तीन हजार किलोग्राम। तो यहाँ पर तीन हजार किलोग्राम तो दिया नहीं है, क्विंटल में दिया है, तो क्विंटल अर्थात सौ किलो, तो इसको हम सौ से भाग करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कितना आया, तीस क्विंटल। कितना आया, तीस क्विंटल। ये देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्न में, प्रश्न क्रमांक एक सौ उन्नीस। यदि एक संख्या का साठ दशमलव दो पाँच प्रतिशत नौ सौ चौंसठ है तब संख्या होगा। यहां पर इस प्रश्न को आप ऑप्शन की मदद से भी बना सकते हैं। मैं दो तरीका बताऊंगा, एक ऑप्शन की मदद से और दूसरा इसका जो नेचुरल तरीका है। वैसे ऑप्शन की मदद से आसानी से बन जाएगा। यहां पर कहा गया है कि साठ दशमलव दो पाँच प्रतिशत, तो इसका अर्थ क्या है, साठ सही घो और दशमलव दो पाँच। तो आप क्या कीजिए, जितने भी ऑप्शन में दिए हैं उसका जो है साठ प्रतिशत कितना होगा अनुमान लगा लीजिए या निकाल लीजिए, बहुत आसान है। कैसे निकालते हैं, एक हज़ार का साठ परसेंट निकालना है तो यहाँ पर साठ बटा सौ ये होता है, तो ये सब करने की आवश्यकता नहीं है। अगर साठ परसेंट निकालना है तो यहाँ पर देख सकते हो दो शून्य को हटा दीजिए, उसके बाद जो दस बचा उसको साठ से गुणा कर दीजिए तो क्या हो जाएगा छः सौ, ठीक है। तो एक हज़ार का साठ परसेंट हो जाएगा छः सौ, बारह छः के बहत्तर, सात सौ बीस हो जाएगा बारह सौ का। पंद्रह सौ का क्या हो जाएगा, पंद्रह छः के नब्बे अर्थात नौ सौ हो जाएगा। सोलह सौ का होगा सोलह छः के छियानवे अर्थात नौ सौ साठ होगा। आप देख सकते हो कि नौ सौ चौंसठ के आसपास कौन सा आ रहा है, ये चौथा वाला ऑप्शन आ रहा है, तो यही इसका उत्तर होगा क्योंकि बाकी बहुत दूर है। अब आप सोलह सौ का साठ परसेंट निकाले तो नौ सौ साठ हुआ। कन्फर्म करने के लिए आप सोलह सौ का केवल दशमलव दो पाँच प्रतिशत निकाल दीजिए। दशमलव दो पाँच प्रतिशत अर्थात यहाँ पे दशमलव हट जाएगा और ये बटे में हो जाएगा सौ, ठीक है, और उसके बाद प्रतिशत के नाम से भी बटे में हो जाएगा सौ हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं एक शून्य यहाँ कटा, एक शून्य यहाँ कटा, एक शून्य यहाँ, एक शून्य यहाँ, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, चार एकम चार, चार चौक सोलह, कितना आया, चार आया। नौ सौ साठ में आप चार जोड़ दीजिए, नौ सौ चौंसठ आया। देखिए जो अनुमान लगाए थे बिल्कुल परफेक्ट हुआ। अब ऐसे अगर प्रश्न पूछे जाते हैं इसको कैसे बनाएंगे, देखिए अगर ट्रेडिशनल बनाना है तो क्या कहा गया है कि साठ परसेंट दिया गया है, साठ दशमलव दो पाँच प्रतिशत दिया गया है, तो हमको पता करना है सौ प्रतिशत पता करना है, ठीक है। कितने का, साठ प्रतिशत की वैल्यू कितना है, नौ सौ चौंसठ है, तो आप इसको क्या करेंगे, नौ सौ चौंसठ से आप गुणा करेंगे। ठीक है, बस इसको हल कर लीजिए, आपको पूरा आंसर मिल जाएगा। हल करके देखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, सौ गुणा नौ सौ चौंसठ गुणा सौ, उसके बाद बटे में हो जाएगा साठ दो पाँच, क्योंकि हमने दशमलव को हटाया, यहाँ पे सौ लगाया। अब उसके बाद देखते हैं चार से भाग करेंगे पच्चीस बार आएगा, सॉरी पाँच से भाग करेंगे तो ये बीस बार आएगा, यहाँ से पाँच से भाग करेंगे पाँच एकम पाँच, पाँच तीन दस, ये हो जाएगा पाँच एम पच्चीस, बारह सौ पाँच आया। उसके बाद पाँच चौक बीस, उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा पाँच दूनी दस, पाँच चौक बीस, पाँच एकम पाँच। ठीक है, देख सकते हैं कितना समय लग रहा है। अब यहाँ पर देख सकते हैं किसको कटाए, यहाँ पर सौ है, यहाँ पे नौ सौ चौंसठ है, यहाँ पे दो सौ इकचालीस है। तो हम देखते हैं दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चौक आठ, तो ये जो है दो सौ चौक आठ सौ होगा, उसी के साथ जो है चालीस चौक एक सौ साठ होगा, एक चौक दो सौ चौंसठ होगा। अर्थात देख सकते हैं ये चार बार में कट रहा है। तो ये दो सौ इकचालीस एकम दो सौ इकचालीस, दो सौ इकचालीस चौक नौ सौ चौंसठ, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। जब लगातार आप गणित का अभ्यास करोगे ये सब आसान हो जाता है। उसके बाद चार गुणा चार सोलह, सोलह गुणा सौ सोलह सौ, आप देख सकते हो हमें वह उत्तर मिल गया। तो आप निश्चित तौर पे देखें कि ये जो है कठिन लगा ट्रेडिशनल तरीका, तो ऑप्शन की मदद से भी आप बना सकते हो। ठीक है, अगला प्रश्न, अब यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रश्न को कैसे बनाएं। तो ऐसे प्रश्न जो कि बहुत आसान होते हैं, दिखने में कठिन रहता है, इसमें कुछ नहीं करना है। जो बट्टे के नीचे बटे, तो सबसे नीचे बट्टे में जो संख्या है उसको पहले हल कर दीजिए, उस, उसको पहले हल कर दीजिए। तो क्या बताया जा रहा है इसमें, एक धन एक बटा दो, तो एक धन एक बटा दो को जब जोड़ोगे आप तो क्या हो जाएगा, हर अलग अलग है, बटे में आ जाएगा दो, तिर्यक गुणा होगा दो धन एक बराबर तीन बटा दो। ठीक है, ये क्या हो जाएगा तीन बटा दो। अब इसको लिखेंगे कैसे, एक धन एक बटा, अब उसके इसको लिखेंगे एक धन, अब यहाँ पर जो तीन बटा दो आया है वो कैसा है, एक बटा तीन बटा दो आया है। ठीक है, इसके जगह में तो चूंकि एक के बटे में है तो इसको आप सीधे पलट दो, क्या कर दो, दो बटा तीन कर दो। ये कैसे होता है आप देखिए बता रहा हूँ, एक बटे तीन बटा दो अगर ऐसा रहता है तो इसको हल करोगे तो एक बटा एक ऐसा होगा और ये गुणा हो जाएगा दो बटा तीन। इस प्रकार से देख सकते हो इसका मान आया दो बटा तीन। इसलिए इतना सब करने के बजाय हमने क्या किया, डायरेक्ट इसको जो है पलट दिया। अब इसको हल करेंगे, एक धन दो बटा तीन, इसको हल करके देखेंगे क्या आएगा, एक धन दो बटा तीन बटे में एक करेंगे तो ये हो जाएगा बटे में तीन और तीन एकम तीन, दो पाँच, पाँच बटा तीन हुआ। अब फिर से देख सकते हैं इसका जो वैल्यू है ये कितना आया, पाँच बटा तीन आया। तो एक धन एक बटा पाँच बटा तीन है तो इसको कर दो एक धन तीन बटा पाँच। ठीक है, अब इसको हल करेंगे, एक बार बटे में पाँच लिखेंगे, पाँच एकम पाँच, उसके बाद पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, उसके बाद तीन, पाँच तीन आठ, आठ बटे पाँच। तो इस प्रकार से आठ बटे पाँच इसका क्या हुआ, उत्तर हुआ। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने सभी प्रश्नों का हल किया। अगले वीडियो में हम 2017 के प्रश्न पेपर को हल करेंगे। जुड़े रहिएगा Ujjwal Lakshya यूट्यूब चैनल से। नमस्कार।